हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों का आपके अपने YouTube channel your study guide पर। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग पढ़ेंगे modern history में मराठा साम्राज्य। इसमें आज हम लोग स्पेशली पढ़ेंगे छत्रपति शिवाजी के बारे में। मराठा साम्राज्य में हम एक वीडियो और लेकर आएंगे जिसमें हम लोग शिवाजी के वंशज और पेशवा के संबंध में पढ़ेंगे। और शिवाजी से जितने भी पॉइंट बनते हैं आज के वीडियो में हम उन सभी पॉइंटों को टेकल करेंगे। और इस तरह से हम लोग पढ़ेंगे कि सभी चीज़ें समझ में भी आ जाएँ और याद भी हो जाए, क्योंकि ना सिर्फ समझने से काम चलेगा और ना सिर्फ याद करने से, दोनों में कॉम्बिनेशन बिठाना बहुत ज़रूरी है। तो अब हम लोग देखते हैं शिवाजी के बारे में कौन से पॉइंट हैं। अब पहले हम लोग स्थिति समझते हैं। देखिए, दिल्ली में शासन चल रहा था औरंगजेब का। मुगल शासक कौन थे दिल्ली में? तो औरंगजेब। और आधुनिक महाराष्ट्र जो है उसमें उदय होता है, यानी कि उभर कर आता है मराठा साम्राज्य, और इसके प्रतिद्वंदी साम्राज्य उभर कर आते हैं कौन? बीजापुर। तो आज का चैप्टर पूरा इसी पर बेस्ड है, मराठा साम्राज्य, औरंगजेब जो कि दिल्ली में शासक था, मुगल शासक, और जो मराठा साम्राज्य है इसके प्रतिद्वंदी बीजापुर। तो आज का पूरा चैप्टर इसी पर बेस्ड है। अब हम लोग बढ़ते हैं शिवाजी की ओर। शिवाजी के बारे में देखें तो शिवाजी का शासनकाल 1627 से 1680। ये 1680 में जो शिवाजी छत्रपति जी थे, छत्रपति शिवाजी का जन्म 1627 ईस्वी में होता है और उनकी मृत्यु 1680 ईस्वी में। तो ये दोनों पॉइंट ऐसे ही पूछ लिए जाते हैं एज ए डेट वाइज। तो ध्यान रखिए कि शिवाजी का जन्म 1627 और उनकी मृत्यु 1680। अब हम लोग देखते हैं, देखिए शिवाजी का जन्म 1627 ईस्वी में होता है। कहाँ होता है? तो महाराष्ट्र में एक स्थान है शिवनेर। तो शिवाजी का जन्म होता है 1627 ईस्वी में, कहाँ होता है? शिवनेर में। और एक थी शिवनेरी देवी, शिवनेरी देवी जी के नाम पर ही शिवाजी का नाम पड़ता है। तो वैसे ये बहुत कम चांस है पूछने का, लेकिन जानकारी के लिए ध्यान रखिए। शिवाजी का जन्म 1627 ईस्वी में होता है, शिवनेर में होता है और उनका नाम शिवनेरी देवी के नाम पर पड़ता है। अब हम लोग देखते हैं पिता। तो शिवाजी के पिता का नाम था शाहजी भोसले। वो भोसले वंश से थे और उनका नाम क्या था? शाहजी। तो शिवाजी के पिता का नाम शाहजी भोसले। उनकी माता का नाम जीजाबाई था। उनकी माता का उन पर बहुत प्रभाव था। आप लोग ध्यान रखिए कि शिवाजी की माता का क्या नाम था, तो शिवाजी की माता का नाम था जीजाबाई। अब शिवाजी के संरक्षक, शिवाजी के संरक्षक कहें या शिवाजी के राजनीतिक गुरु, क्वेश्चन दोनों तरह से पूछा जाता है कि शिवाजी के संरक्षक कौन थे या शिवाजी के राजनीतिक गुरु कौन थे। तो शिवाजी के राजनीतिक गुरु थे दादाजी कोंडदेव। कौन थे? दादाजी कोंडदेव थे। और उनके आध्यात्मिक गुरु, आध्यात्मिक गुरु कहा जाए या धार्मिक, क्वेश्चन दोनों से ये भी पूछा जाता है कि शिवाजी के धार्मिक गुरु कौन थे। तो शिवाजी के धार्मिक गुरु कौन थे? तो रामदास।
और शिवाजी की पत्नी, एक्चुअली शिवाजी की 7 पत्नियां थी, तो उनकी सबसे पहली पत्नी कौन थी? तो उनकी सबसे पहली पत्नी थी साईबाई। साईबाई के साथ उनका विवाह 1640 ईस्वी में हुआ था। तो शिवाजी की पहली पत्नी कौन थी? तो शिवाजी की पहली पत्नी थी साईबाई, और साईबाई के साथ उनका विवाह 1640 ईस्वी में हुआ था। अब शिवाजी की मृत्यु कब होती है? तो शिवाजी की मृत्यु होती है 1680 ईस्वी में। तो उम्मीद करते हैं इतना आप लोगों को याद हो गया होगा। अब चलिए एक बार फिर से रिकॉल कर लेते हैं। देखिए याद कैसे करें, बिल्कुल ऐसे। शिवाजी का जन्म कब हुआ था? तो शिवाजी का जन्म कब हुआ था? तो 1627 ईस्वी में हुआ था। कहाँ हुआ था? शिवनेर में हुआ था। शिवाजी के पिता का क्या नाम था? तो शिवाजी के पिता का नाम था शाहजी भोसले। उनकी माता का क्या नाम था? तो उनकी माता का नाम था जीजाबाई। पूछा जाए कि शिवाजी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो शिवाजी के राजनीतिक गुरु थे दादाजी कोंडदेव। और पूछा जाए कि शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु कौन थे? तो शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु थे कौन थे? तो रामदास थे। उसके बाद पूछा जाए कि शिवाजी की पत्नी यानी पहली पत्नी कौन थी? तो साईबाई थी। उनके साथ उनका विवाह 1640 ईस्वी में हुआ था। और शिवाजी की मृत्यु कब हुई थी? तो शिवाजी की मृत्यु 3 अप्रैल 1680 ईस्वी में हुई थी। तो उम्मीद करते हैं इतना आप लोगों को याद हो गया होगा। अब हम लोग देखते हैं शिवाजी का राजनीतिक इतिहास। इतना ही देखा जाए तो शिवाजी का फैमिली स्ट्रक्चर यानी कि बेसिक जानकारी उनकी थी, प्रारंभिक जानकारी। अब हम लोग देखते हैं राजनीतिक इतिहास यानी कि शिवाजी कैसे संघर्ष करते हैं, कैसे मराठा साम्राज्य को आगे बढ़ाते हैं, अब हम लोग ये देखते हैं। तो यदि हम लोग मैप में देखें तो जो दिल्ली में शासक थे औरंगजेब, वे एक हिंदू विरोधी शासक थे और इसी विरोध में जो मराठा साम्राज्य के छत्रपति शिवाजी उभरते हैं वो एक हिंदुत्ववादी शासक थे, यानी कि शासक जो कि मराठा में कहा जाता था छत्रपति। तो जो शिवाजी, छत्रपति शिवाजी थे वो एक हिंदुत्ववादी शासक थे और वे एक हिंदू राष्ट्र की स्थापना करना चाहते थे और इसके लिए वो संकल्पबद्ध होकर मराठा साम्राज्य को धीरे धीरे आगे बढ़ाते हैं। तो अब हम लोग देखते हैं कि कैसे शिवाजी महाराज मराठा साम्राज्य को आगे बढ़ाते हैं। तो देखिए, जो शिवाजी छत्रपति शिवाजी थे वो अपना प्रारंभिक सैन्य अभियान यानी कि अपना जो प्रथम सैन्य अभियान था वो बीजापुर के विरुद्ध आदिल शाह, जो बीजापुर के आदिल शाह थे उनके विरुद्ध अपना प्रथम सैन्य अभियान चालू करते हैं और 1643 ईस्वी में वो सिंहगढ़ का किला जीतते हैं। पहला किला, क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि शिवाजी का पहला अभियान किसके विरुद्ध था? तो बीजापुर के आदिल शाह के विरुद्ध था और उन्होंने पहला किला 1643 ईस्वी में सिंहगढ़ का किला जीता था। उसके बाद 1654 ईस्वी में उन्होंने पुरंदर का किला जीता था। आप लोग डेट को लेकर बिल्कुल भी परेशान मत होइएगा, अभी हम बताएंगे कि इसको याद कैसे करना है। तो देखिए, 1643 ईस्वी में उन्होंने सिंहगढ़ का किला जीता। 1654 ईस्वी में उन्होंने पुरंदर का किला जीता। उसके बाद 1659 ईस्वी में एक थे बीजापुर। देखिए बीजापुर जो था, जहाँ आदिल शाह के विरुद्ध उन्होंने अपना प्रथम सैन्य अभियान किया था, तो वहाँ के एक सूबेदार थे अफजल खां, वो एक संधि के नाम पर आते हैं शिवाजी की हत्या करने, लेकिन शिवाजी उनकी मंशा से वाकिफ थे और जब अफजल खां जाते हैं उनकी मृत्यु के लिए, उन पर खंजर चला देते हैं। तो शिवाजी को चूंकि पहले से ही पता था, इसलिए वो पूरे शरीर पर स्टील का एक प्लेट पहने हुए थे। इससे क्या होती है, तलवार शिवाजी को लगती नहीं है और वो जंगल में अपनी सेना को छुपाए रहते हैं और अफजल खां की मृत्यु कर देते हैं, यानी कि हत्या कर देते हैं। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा कि अफजल खां की मृत्यु कब हुई, तो 1659 ईस्वी में। अब उसके बाद 1663 ईस्वी में, अब देखिए जो शिवाजी थे वो सिंहगढ़ का किला जीते, पुरंदर का किला जीते, इधर अफजल खां को पराजित किए। इससे जो दिल्ली में शासक थे औरंगजेब, वो बहुत चिंतित पड़ जाते हैं और अपने मामा शाइस्ता खां, शाइस्ता खां कौन थे, तो औरंगजेब के मामा थे। तो औरंगजेब अपने मामा को भेजते हैं शाइस्ता खां को शिवाजी से लड़ने के लिए, लेकिन शिवाजी महाराज जो थे वो शाइस्ता खां को भी परास्त कर देते हैं और उन्हें घायल कर देते हैं। और उसके बाद अब हम लोग देखते हैं कि सूरत की प्रथम लूट, सूरत जो कि औरंगजेब के यानी कि मुगलों के कब्जे में था, तो जो छत्रपति शिवाजी थे वो 1664 ईस्वी में सूरत पर लूट यानी कि सूरत पर लूट करते हैं, उसे लूटते हैं और लगभग 1 करोड़ का धन वहाँ से लूटते हैं। इससे जो औरंगजेब थे वो काफ़ी चिंतित होते हैं और कछवाहा राजा को भेजते हैं शिवाजी से लड़ने के लिए। सूरत की लूट के बाद 1664 ईस्वी में सूरत की प्रथम लूट होती है और 1665 ईस्वी में जो होती है पुरंदर की संधि होती है। जब औरंगजेब भेजते हैं कछवाहा राजा जयसिंह को शिवाजी से लड़ने के लिए, तो वहाँ एक संधि होती है जिसे पुरंदर की संधि कहा जाता है। 1665 ईस्वी में पुरंदर की संधि होती है, जिसमें शिवाजी को अपने जीते हुए 35 किलो में से 35 किलो में से 23 किला देना पड़ता है कछवाहा राजा जयसिंह यानी कि औरंगजेब को, क्योंकि कछवाहा राजा जयसिंह जो थे वो औरंगजेब के कहने पर ही आए थे। तो पुरंदर की संधि कब हुई थी? तो पुरंदर की संधि 1665 ईस्वी में हुई थी, सूरत की प्रथम लूट के एक वर्ष बाद। इसमें शिवाजी को अपने जीते हुए 35 किलो में से 23 किले देने पड़े थे। अब उसके बाद एक बार शिवाजी गए हुए थे औरंगजेब के दरबार में। वहाँ औरंगजेब क्या करता है कि शिवाजी को उस लाइन में खड़ा कर देता है जहां पर उन्हें अपनी प्रतिष्ठा धूमिल होती हुई दिखाई देती है और वे इसका विरोध करते हैं। इससे औरंगजेब क्या करता है, उन्हें बंदी बना लेता है। कब बंदी बनाता है? तो 1666 ईस्वी में। 1666 ईस्वी में औरंगजेब शिवाजी को बंदी बना लेता है। लेकिन जो शिवाजी थे वो 1666 ईस्वी में ही अपने बर्थडे वाले दिन, वो कहा जाता है कि अपने बर्थडे में मिठाई बांटने वाले टोकरी में बैठकर ही भाग गए थे। तो यहाँ से ध्यान रखिए, औरंगजेब द्वारा वह बंदी यानी छत्रपति शिवाजी बंदी कब बनाए गए थे? तो 1666 ईस्वी में। और वो भागकर कब निकले थे? तो 1666 ईस्वी में। उसके बाद जब वो वहाँ से भागकर निकलते हैं तो वो पुनः अपने साम्राज्य मराठा साम्राज्य में जाते हैं और वे पुनः 1670 ईस्वी में सूरत की दूसरी लूट करते हैं। अब सूरत की दूसरी लूट के बाद चूंकि इतना वर्ष हो गया था, लेकिन शिवाजी ने अपना राज्याभिषेक नहीं करवाया था। तो शिवाजी का राज्याभिषेक कब होता है? तो 6 जून 1674 ईस्वी में। कब हुआ था? तो 6 जून 1674 ईस्वी में। और वो एक बनारस के प्रकांड विद्वान, एक बहुत प्रसिद्ध जो पंडित थे, उनसे अपना राज्याभिषेक करवाए थे, जिनका नाम गंग भट्ट था। तो शिवाजी का राज्याभिषेक कब हुआ था? तो 6 जून 1674 ईस्वी में। किस पंडित के द्वारा? तो गंग भट्ट द्वारा। और वो उसी समय दूसरी शादी की हुई थी, उनकी दूसरी पत्नी थी सोयराबाई। उसके बाद हम लोग देखते हैं शिवाजी का अंतिम अभियान कौन था? तो शिवाजी का अंतिम अभियान था कर्नाटक अभियान। कब? तो 1678 ईस्वी में। और इसमें उन्होंने जिंजी का किला जीता था, वह इनकी अंतिम विजय थी। कर्नाटक अभियान उनका 1678 ईस्वी में हुआ था, उसमें उन्होंने जिंजी का किला जीता था और वह इनकी अंतिम विजय थी। और कहा जाता है कि इनके जो पुत्र थे वो स्वयं इनके विरोधी हो जाते हैं, जिससे बहुत चिंतित होने लगते हैं और फाइनली इनकी मृत्यु 1680 ईस्वी में हो जाती है। तो आप लोग एक बार डेट कैसे याद करें, ये देखिए, बिल्कुल डेट को एक बार अलग लिखें और ध्यान करें कि 1627 में जन्म होता है, 1640 ईस्वी में उनकी पहली पत्नी से विवाह होता है, उसके बाद 1643 में वो सिंहगढ़ का किला जीतते हैं। और इसको आप लोग छोड़ भी सकते हैं, ये उतना नहीं पूछा जाता। 1643 में सिंहगढ़ का किला जीतते हैं, 1659 ईस्वी में अफजल खां की मृत्यु करते हैं, 1663 ईस्वी में शाइस्ता खां को घायल करते हैं, 1664 ईस्वी में सूरत की प्रथम जीत, 1665 ईस्वी में 22 जून 1665 ईस्वी में संधि होती है पुरंदर की संधि, कछुआ राजा और कछवाहा राजा जयसिंह और शिवाजी के मध्य। उसके बाद 1666 ईस्वी में वे बंदी बनाए जाते हैं और भाग भी निकलते हैं। उसके बाद 1670 ईस्वी में सूरत की दूसरी लूट होती है और 1674 ईस्वी में उनका राज्य अभिषेक होता है और फाइनली 1680 ईस्वी में उनकी हो जाती है मृत्यु। तो आप लोग एक दो बार ये डेट को याद करेंगे तो याद हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं शिवाजी के प्रशासन की ओर। शिवाजी का जो प्रशासन था वो हिंदूवादी प्रशासन था, यानी कि वो हिंदू राष्ट्र को बढ़ावा दे रहे थे। अब जो शिवाजी महाराज थे वो 8 मंत्रियों का एक समूह बनाए थे, यानी अपने प्रशासन को चलाने के लिए वो 8 मंत्रियों को नियुक्त किए हुए थे। और इससे क्वेश्चन भी बनाया जाता है कि शिवाजी द्वारा 8 मंत्रियों को नियुक्त जो किए थे उन्हें क्या कहा जाता है, तो अष्ट प्रधान परिषद। क्या कहा जाता है? अष्ट प्रधान परिषद। तो इससे कभी कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि पेशवा का क्या काम था या फिर सुमंत का क्या काम था, तो इसके लिए हम लोग इसे देख लेते हैं एक बार। तो चूंकि शिवाजी के समय तो पेशवा उतना ताकतवर नहीं था, लेकिन हम लोग जब नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे तो जब बालाजी विश्वनाथ या बाजीराव प्रथम के समय सबसे प्रमुख तो पेशवा ही हो जाते हैं, लेकिन शिवाजी के समय सबसे प्रमुख कौन थे, तो शिवाजी ही थे। अंतिम निर्णय कौन लेते थे, तो शिवाजी ही लेते थे। तो पेशवा का क्या काम था, यानी कि अष्टप्रधान परिषद में जो पेशवा थे वो सबसे प्रमुख मंत्री थे। उसके बाद आते हैं आमद। जो आमद थे वो धन से संबंधित थे, यानी कि जो धन से या पैसे से मामला था जिससे उसके हेड कौन होते थे, तो आमात्य होते थे। वैसे तो सबके प्रमुख सबसे ऊपर तो शिवाजी ही थे, लेकिन उनके नीचे जो यदि माना जाए अष्टप्रधान परिषद में तो आमात्य जो होते थे वो अर्थमंत्री से संबंधित होते थे, यानी कि वो अर्थमंत्री होते थे। उसके बाद सुमंत जो होते थे वो विदेश मंत्री, यानी कि अब समझा जाए जैसे कि अब विदेश मंत्री होते हैं उसी तरह से सुमंत होते थे उस समय। सुमंत यानी कि मतलब होता था कि किस राज्य के साथ संबंध रखना है, किस पर आक्रमण करना है, इस सबसे संबंधित बातों का ध्यान रखते थे सुमंत। ये विदेश मंत्री थे, यानी कि अब के समय में जैसे विदेश मंत्री हैं वैसे सुमंत होते थे उस समय। उसके बाद चिटनिस, वर्ड से ही पता हो रहा होगा कि चिटनिस यानी कि पत्राचार विभाग, यानी कि किसी राज्य में पत्र भेजना है या वहां से आया है तो इस संबंध में कौन होते थे, तो चिटनिस। सेनापति, सेना का प्रमुख न्यायाधीश अंतिम न्याय देते थे। लेकिन आप लोग ध्यान रखिए कि शिवाजी ही सबसे ऊपर थे, उनसे नीचे न्यायाधीश जो न्यायालय होते थे उसके प्रमुख होते थे न्यायाधीश। और पंडित राव ये जो धार्मिक कार्य होते थे, यज्ञ करवाना है या कहीं दान देना है, उसके हेड होते थे पंडित राव। तो मुख्य सलाहकार यानी धार्मिक कार्य के विभाग के होते थे। और वाक यान वेश, ये वर्ड अलग है जिसे ध्यान रखिए। वाकयान वेश का मतलब गुप्तचर विभाग। तो यहाँ से कभी कभी पूछ लिया जाता है कि अमात्य तो अर्थमंत्री, तो आप लोग ध्यान रखिए। और यहाँ से आप लोग शिवाजी के संबंध में जो टैक्स, शिवाजी के समय में जो टैक्स लिया जाता था तो दो कर लिए जाते थे उस समय, कभी कभी पूछा जाता है सरदेशमुखी और एक चौथ और एक सरदेशमुखी। सरदेशमुखी में 1/10 भाग लिया जाता था और चौथ में 1/4। तो कभी कभी उससे भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो I hope video आप लोगों को पसंद आया होगा, चीज़ें याद हो गई होगी। ये नहीं याद हुआ है तो आप लोग एक बार वीडियो फिर से देखिएगा, 100% आप लोगों को वीडियो ये याद, यानी कि ये जितने भी पॉइंट हैं वो याद हो जाएगा। और वीडियो देखने के बाद आप लोग ऑब्जेक्टिव जरूर बनाइए, 90% क्वेश्चन आप लोगों के जरूर बनेंगे। तो यदि वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आप लोगों को वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching this video.